अगर तुम प्यार्क के खेल में नए हो तो तुम्हारे पास बहुत सारा आप्शन होने चाहिए यहाँ ओप्शन का मतलब है लड़किया जी हा दोस्तो आप पहले तो सिर्फ लड़कियों को देखो और बात करते चलो अभी तुम्हें किसी लड़कियों को पसंद नहीं करनी है अभी सिर्फ तुम्हें बात करनी है और उन लड़कियों की लिस्ट बनानी है जिन्होंने तु तो आज मैं बात करने वाला हूँ ऐसे दो qualities के बारे में जो तुम्हारे अंदर है और अगर तुम उसका इस्तिमाल करते हो तो तुम्हें बहुत सरी girlfriends मिलेगी। तो सबसे पहली चीज जो तुम्हारे अंदर होनी चाहिए वो है uniqueness। तुम्हें दुनिया से अलग unique बनना होगा। तुम्हारे अंदर लाकों के भीड में नजर आने वाली quality होने चाहिए। तो कुछ से सवाल पूछो तुम्हारे अंदर ऐसा क्या है कि कोई औरत तुम्हें जीवन साथी की रूप में देखे या कोई लड़की तुम्हें पसंद करें। देखो लड़कियों के बहुत सारा option होते हैं तुम जीसे पटाना चाते हो हो सकता है उसके पीछे कोई हाथ धोकर पड़ा हो। तो किसी भी लड़की को पटाना चाते हो तो सबसे पहले देखो कि उसके प्योच्छे कौन-कौन है और वो क्या-क्या कर रहे हैं। जो सबी लोग कर रहे हैं तुम उसके उल्टा करो। ऑपोजिट हरकत तुम्हें सबसे अलग खड़ा कर देगी। और तुम लड़की की नजर में भी आ जाओगे और लड़की खुद तुम्हें पटाएगी। दूसरा तरीका है टेक अवे फॉर्मूला। इस तरीके का इस्तिमाल लड़की अब भखुवी करती हैं। आपने नोटिस किया होगा बहुत बाल लड़की एक दू हफ़ते तक आपको बहुत ज़ादा भाव देती हैं। तुम परिशान हो जाते हो, कल तक तो सब ठीक था, आज ऐसा क्या हो गया, मैंने क्या गलती कर दी। अब तुम उसी के बारे में सोचते रहते हो और आटोमेटिकली तुम उसके प्यार में पढ़ जाते हो। तुम्हें भी इसी फॉर्मूलो को अपनाना है। पहले तो लड उसके लाइफ के बारे में, उसके सपनों के बारे में, फिर अचानक से बाते करना बंद कर दो, वो खीची चेली आएगी तुम्हारे पीछे। तो वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करो, फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, कोई सवाल हो तो वेबसाइट विजिट करो, लिं झाल